ऑलराइट फ्रेंड्स, तो वेलकम बैक। आज थोड़ा सा हम लोग ने चेंज किया है अपने मेथड में, तो मैं आप सभी के लिए एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पर। और क्योंकि हमारी Dynamic Programming की जो playlist है वो आगे बढ़ जानी चाहिए और हमारी क्लासेस बहुत दिन से नहीं हुई है, इसलिए चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के एक नए क्वेश्चन से। और मैं सीक्वेंस के हिसाब से नहीं चलूँगा, क्योंकि सीक्वेंस के हिसाब से चलने में बीच में जो आ रहे हैं वो थोड़े से टफ क्वेश्चन आ रहे हैं, और जो टफ क्वेश्चन होंगे वो मैं आप लोगों को लाइव क्लास में ही कराऊंगा, ठीक है। अभी हम लोग ईजी के सवाल के साथ शुरू करते हैं और इजी सवाल में अपनी वर्कबुक को आगे पलटिएगा तो एक सवाल आपको मिलेगा जिसका नाम है tiling with two cross one tile, two cross one tiles. थोड़ी सी हैंडराइटिंग मेरी अजीब सी हो रही होगी क्योंकि मैं थोड़ा सा टेढ़ा इस वक्त बैठा हुआ हूँ, खैर कोई बात नहीं। अ, तो ये क्वेश्चन है आपको डोमिनोज करके शायद ब्रैकेट में भी लिखा होगा ये डोमिनोज, ठीक है। अब ये सवाल है, ठीक है, tiling with two cross one tiles, ये अभी टाइल का सवाल है। अभी इस सवाल को हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। इस पर फोकस मत करना, मैंने वो डाला था, ठीक है, तो आप लोग भी अगर नहीं डाला तो अगली बार डाल देना, ठीक है। टाइलिंग विथ ये क्वेश्चन है हमारा, इजी क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको रिकॉर्ड करने की सोची है। अब पता है क्या है, आपको क्वेश्चन में दिया कि आपके पास एक टाइल दे रखी है आपको, ये रही आपकी टाइल, तो बहुत बढ़िया आपकी टाइल ये रही, ठीक है। कंडीशन ये कि इसकी टाइल के डायमेंशन में दे रखी है आपको टू क्रॉस वन की एक टाइल है, ठीक है, ये टू क्रॉस वन की टाइल है, बहुत बढ़िया, बहुत मज़ा आया। और पर उसके साथ आपको जो है फ्लोर दे रखा है, फ्लोर कुछ इस तरह से कि आपकी ज़मीन कुछ इस तरह से है कि आपकी ज़मीन के डायमेंशन यहाँ पे टू है, पर यहाँ पे कुछ भी हो सकती है, एन हो सकती है, ठीक है, ये आपकी एन लेंथ की हो सकती है, काफ़ी आगे अनंत तक हो सकती है, तो इसको फ्लोर मानो। आपका क्वेश्चन ये कि आपको जो है इस टाइल को इसमें अरेंज करना है, आपको बताना कि काउंट हाउ मैनी वेज, ठीक है, काउंट वेज, कितने तरीक़ों से आप जो है इस टाइल को इसके अंदर अरेंज कर सकते हो। You have to tell me number of ways, ठीक है, इसके बारे में बात करें। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो एक एग्जाम्पल के साथ मैं शुरू करता हूँ। टाइल आपकी फिक्स है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में क्या दिया होगा, इनपुट में जो है आपको एन दिया होगा, एन, एन का मतलब ये आपकी जो लेंथ है किस चीज़ की, आपकी डॉम ये लेंथ है जो फ्लोर की, दिस इज योर फ्लोर, ठीक है। तो इस चीज़ को आप वैसे नोट भी कर सकते हो क्वेश्चन में, जो मैं करवाता जाऊँ सब कुछ नोट आप लोग करते जाइएगा तो उसके साथ आपको आ, सही रहेगा। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, एक लेटेस्ट से एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। हमारी टाइल तो देखो फिक्स रहने वाली है भाई, तो ये रही हमारी टाइल, बट सिंप्लिसिटी के लिए मैं एन की वैल्यू थ्री ले लेता हूँ, आपको थोड़ा सा समझ में आएगा। थ्री के केस में अगर मैं आपको दिखाऊँ तो थ्री लेंथ की होगी ये, ठीक है, थ्री लेंथ की आपकी ये होगी, और टू तो हमारा फिक्स है ही, आप लोगों को भी पता है ये टू, और यहाँ पे ये थ्री होगी। तो आप इस टाइल को, ये टू वाली है जिसकी वन है, इसको कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको ना वो तरीके बना के दिखाता हूँ। देखो पहला तरीका ये है कि ये रही मेरी फ्लोर, ठीक है, ये मेरी फ्लोर ये रही, मैं तीनों को ऐसे खड़ा कर दूँ, एक दो तीन, है ना, ये अरे तीन उठाए, ये तीनों को मैंने सीधे सीधा खड़ा खड़ा कर दिया। एक तरीका मैं कर सकता हूँ ना बहुत आराम से, थोड़ा बड़ा बन गया होगा, ठीक है, पर इग्नोर करिएगा उसको। दूसरा तरीका अगर हम सोचें, दूसरा तरीका हो सकता है इसका, आ, दूसरा तरीका ये हो सकता है कि मैं अगर इसको लिटा दूँ, अगर मैं इसको लिटा दूँ तो ये यहाँ तक टू हो जाएगा। आप लोगों को क्या लगता है यहाँ पे टू हो जाएगा? बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे जब ये पूरा थ्री था, जब यहाँ पे मैंने टू बिछा दिया तो बचा कितना, वन। अरे भाई ये ऐसा था, इसको फ्लिप घुमा दिया मैंने, इसको घुमा के मैंने इसको यहाँ डाल दिया, ठीक है। ऐसे इसको घुमाया, इसको ऐसे घुमाया, यहाँ डाला। जब ये मैंने इसको यहाँ डाला, एक बचा, एक को मैं डायरेक्टली यहाँ पे खड़ा कर सकता हूँ, ये किए, और दूसरी वाली को यहाँ भी लटा सकता हूँ, है ना। अरे ये क्यों लटा सकता हूँ, यहाँ पे टू है ना, ये पूरा ये टू है, तो ये वन का यहाँ पे हो गया, ये वन का यहाँ हो गया, और ये हमारा जो है टू का यहाँ हो गया, ये वन का यहाँ हो गया। मतलब समझ में आ रहा है ना मैं कैसे किया, ये दो लटा दिए मैंने, ये लटा दिया और ये लटा दिया, और ये वाला अभी भी मेरा सीधा खड़ा है, ठीक है। तो डायग्राम थोड़ा सा अजीब हो रहा होगा, बट आपको जस्ट I guess समझ में आ रहा होगा कि मैं कैसे कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये कर सकता है तू, एक तरीका और भी हो सकता है कि मैं भाई सिंपली एक और कर दूँ कि मैं पहले जो है खड़ा कर दूँ, बाद में एक को इधर लेटा दूँ और दूसरे को इधर लेटा दूँ, है ना, ये मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तीन तरीके, क्या और मैं कुछ कर सकता हूँ, आप सोचिए ज़रा, मैं इसके अलावा कुछ और कर सकता हूँ। मैंने तीनों को खड़ा कर दिया, अच्छा मैं क्या तीनों को लेटा सकता हूँ? अगर मैंने यहाँ लेटाया, इसको लेटाऊंगा तो ये दो की हो जाएगी जो कि बाहर हो जाएगी, जो कि पॉसिबल है नहीं। एक को लेटा तो दूसरे को खड़ा करना ही पड़ेगा, ठीक है, पहले खड़ा किया फिर लेटाना पड़ेगा। मेरे हिसाब से भाई तीन ही तरीके हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आउटपुट होगा थ्री, यानी कि अगर मेरा इनपुट होगा थ्री, इनपुट होगा थ्री, तो मेरा आउटपुट क्या आएगा, मेरा आउटपुट आएगा थ्री। I guess आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, कुछ खास बात नहीं, बहुत ही सिंपल तरीका है, आराम से हमको समझ में आ रही चीज़ें, है ना। तो इतना तो आएगा आप लोगों को समझ में आ रहा है। अब देखो मैं इसको ना कैसे रिकर्सिव वे में इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो पहली बात ये क्वेश्चन जो है Dynamic Programming का है। अब आप लोग ये भी सोच रहे होंगे यार Dynamic Programming का क्वेश्चन है, हमको कैसे पता, हमको सपने थोड़ी आ रहे हैं, ठीक है। अब जैसे जैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे वैसे हम सीखेंगे कि कौन सा क्वेश्चन डीपी का होता है, कौन सा क्वेश्चन डीपी का नहीं होता है, ठीक है। तो वो हमको तभी समझ में आएगा जब हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे। बट आपको मैं थोड़ा सा एक हिंट दूँ तो डीपी के क्वेश्चन में हमेशा आपको दिखेगा मिनिमम निकालो किसी भी चीज़ का, या आप मैक्सिमम निकालो, या आप काउंट वेज निकालो, काउंट वेज निकालो, या मूव वेज निकालो, मूव वेज, ठीक है। ये आपको जो चार तरीके जब भी आपको दिख जाएंगे तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि भाई ये क्वेश्चन जो है वो डीपी से हो सकता है, ठीक है, होगा नहीं पर एक बार आप इस चीज़ को सोच सकते हैं। मिनिमम निकालो, मैक्सिमम निकालो, जैसे हमने आपको याद होगा कि मैक्सिमम गोल्ड कॉइन किया था, मिनिमम कॉस्ट पाथ किया था, कुछ याद हो तो। काउंट वेज स्टेयर वाला कहते हैं, मूव वेज स्टेयर वाला किया था, ठीक है। तो ये सारे डीपी के सवाल ही होते हैं। तो ये इसमें भी हमको क्या करना है, काउंट वेज करने हैं, तो हम एक तरह से सोच सकते हैं कि डीपी का सवाल होगा, ठीक है। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने पे ही हमको समझ में आता है कि कौन सा सवाल डीपी का हो, कौन सा नहीं होगा, ठीक है। तो इतना जो है आपको कर लेना है नोट अपनी वर्कबुक में, ठीक है। टाइलिंग वाला जो क्वेश्चन है इसको नोट कर लेना है, ठीक है। इतनी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ये हमारा इनपुट है तो ये हमारा आउटपुट होना चाहिए। अब इसकी अप्रोच देखते हैं हम रिकर्सिव वे में हम इसको कैसे सोच सकते हैं। I hope आप लोगों ने रिकर्जन जो है मेरे से पढ़ा होगा, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता दूं कि हम अपने से छोटे पे फेथ रखते हैं और आंसर निकालते हैं, ठीक है। तो मैं ये बोलूँगा कि भाई अगर मेरे पास एन लेंथ का क्वेश्चन है, ठीक है, एन लेंथ का क्वेश्चन है और ये टू है, ठीक है, तो इसका आंसर किस पे डिपेंड करेगा, मतलब इसको, इसमें हमको क्या निकालना है, काउंट वेज निकालना है, ठीक है। तो इसमें ऐसा बोल दूंगा कि फंक्शन में जब मैं एन डालूंगा तो इससे आंसर आएगा, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं भाई, हम सिंपल सी चीज़ ये कर सकते हैं कि या तो एक काम करें कि हम लोग पहले खड़ा कर लेते हैं इसको, पहले खड़ा कर लिया मैंने, पहले खड़ा कर लिया, बची लेंथ कितनी, एन माइनस वन, ठीक है, एन माइनस वन। या एक तरीका और कर सकते हैं, एक तरीका ये कर सकते हैं कि मैंने जो है पहले लिटा दिया एक को, एक को पहले लिटा दिया, ठीक है। ये जब मैंने लेटाया तो टू लेंथ की है, याद रखना आप लोग, ये टू लेंथ की है और ये वन की है, और इधर ये टू की है और ये वन की है, ठीक है। तो ये बचा इसलिए एन माइनस वन। ये बचा कितना, अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा ऐसा सोचें तो ये कितना बचा, एन माइनस टू, ठीक है। मैं पता क्या सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ कि अगर हमको फेथ रखना है इस पर, हमको इस पर बिलीव रखना है कि भाई हमको काउंट निकाल दिया जाएगा इसका, हमको पहले से सोच के रखना है कि भाई इसका आंसर आएगा एफ ऑफ एन। तो मैंने बोला एक काम करता हूँ भैया, पहले मैं खड़ा कर देता हूँ और बाकी का आंसर आप बता दीजिए, यानी कि मैंने खड़ा कर दिया, अब इसमें अरेंज करने के वेज कितने होंगे आप मेरे को बता दीजिए, ठीक है। या ये भी हो सकता है कि मैं लेटा दूँ और ये वियर्ड सी शेप बन रही है, इसमें अरेंज करने का तरीका आप बता दीजिए। मतलब कि आप फिर से सोचो, थोड़ा थोड़ा ध्यान ध्यान से समझना। मैं बोल रहा हूँ कि इसमें अरेंज करने के कितने तरीके हैं, यानी कि इसमें कितने वेज से, वेज बोला मैंने, मूव्स नहीं बोला, कितने वेज से इसमें टाइल रख सकता हूँ, वो ये फंक्शन बताएगा, ठीक है। यहाँ पे एन क्या बता रहा है, एन ये बता रहा है कि भैया एन यहाँ पे लेंथ है, तो मैं अगर इसमें एन पास कर दूंगा तो बता देगा ये कि भाई इतने तरीके से आप इसमें ये वाली लेंथ, ये वाले टाइल को प्लेस कर सकते हो इतने वेज से। तो मैं बोल सकता हूँ ना भाई मैंने एक टाइल यहाँ खड़े कर दी और आप इसके वेज बता दो, इसके वेज बता दो, एन माइनस वन के वेज बता दो, ठीक है। एन माइनस वेज के जो जितने वेज होंगे वही इस पूरे के वेज हो जाएंगे, है ना। Let us से एन माइनस वन को अरेंज करने के मान लो एक्स तरीके थे, तो जब मैंने शुरू में ये टाइल खड़ी कर रखी थी तो एक्स प्लस वन नहीं होगा, ठीक है। जब मैंने सबके तरीके एक्स निकाले तो पूरे का भी एक्स होगा, क्योंकि भाई ये तो हमने अरेंज कर दिया ना साथ में। यानी कि अगर यहाँ के मान लो यहाँ तो ऐसा था, अब यहाँ कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पर वो सब इसके साथ ही तो आएगा शुरू शुरू में। यानी कि अगर इसका तरीका एक्स है तो इस पूरे का तरीका भी एक्स होगा। अब इस केस में आप सोचो कि क्या मेरे को इस पूरे आंसर निकालने की ज़रूरत है? मेरे को तो नहीं लगता पूरे के आंसर निकालने की ज़रूरत होगी होगी। क्यों? क्योंकि भाई आप ना एन माइनस टू के लिए आंसर निकाल लो, एन माइनस टू के लिए आंसर निकाल लो। क्यों? क्योंकि एन माइनस टू का आंसर लेटेस्ट से वाई आ रहा है, तो ये यहाँ पे हम, क्योंकि यहाँ पे एक ही तरीका है यार, यहाँ पे हम खड़ा नहीं कर सकते इसको, लेटा ही सकते हैं, लेटाने का ही ऑप्शन होगा यहाँ पे, तो वो, वो एक ही तरीका होगा जो इसमें इंक्लूडेड हो जाएगा। तो आप थोड़ा सा मेरे साथ फिर से बने रहिए, मैं ये बस ये बोल रहा हूँ कि भाई जो आपकी ये शेप है, ये शेप है, इसमें अरेंज करने का तरीका एफ एन था, तो इसको निकालने का तरीका है कि आप पहले, पहले आपने एक खड़ा कर लिया, अब बोला कि एन माइनस वन यानी कि f of n minus one का आंसर बताइए, यही पूरे का आंसर होगा। याद रखना पूरे का आंसर होगा, प्लस वन मत कर देना। कई लोग इसको इसके चक्कर में प्लस वन कर देते हैं कि मैंने खड़ा कर दिया प्लस वन कर दूँ, नहीं, हमने वेज निकालने हैं, ठीक है, वेज निकालने। तो इसीलिए भाई ये तो आंसर में इंक्लूडेड हो ही जाएगा। और दूसरा ये है कि भाई मैं एक काम करूँ, मैं इसको लिटा देता हूँ, इसको लिटा दिया जब मैंने, तो अब मैं क्या यहाँ पर खड़ा कर सकता हूँ? नहीं कर सकता। तो मेरे पास एक ही ऑप्शन, एक ही चारा बचा कि सबको लिटाने ही पड़ेंगे, है ना, सबको लिटाने ही पड़ेंगे। और बचा क्या, एन माइनस टू। तो मैं बोलूँगा कि एन माइनस टू के लिए आंसर निकालो। तो आपको थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, अगर आपको एफ ऑफ एन निकालना है तो आप f of n minus one का आंसर निकालो, एफ ऑफ टू का आंसर निकालो, दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड कर दो, ठीक है, क्योंकि दोनों तरीकों से हो सकता है, दोनों वेज से आपका आंसर निकल सकता है, ठीक है। तो एट दी एंड जो ये क्वेश्चन जो है ना, एट दी एंड ये घूम फिर के पता क्या बन गया, f of n is equal to f of n minus one plus f of n minus two, ये बन गया। और आप लोग को ये पता है, जिसने मेरे से DP पढ़ी है वो जानते हैं ये क्या होता है, ये DP होता है, ठीक है। तो, अ, DP सॉरी बोल रहा हूँ, ये होता है हमारा फिबोनाकी, ठीक है, ये हमारा फिबोनाकी होता है, आप सभी को पता है। तो भैया ये क्वेश्चन कुछ नहीं है, ये ना फिबोनाकी ही पूछ लिया, बस, अ, थोड़ा दिमाग लगा के पूछ लिया, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है ना, tiling two cross two tiles with, ये जो क्वेश्चन है जो लिखा हुआ है two cross one tiles, this is equal to find Fibonacci. बोला भाई फिबोनाकी फाइंड करो बस, ठीक है। एन दे रखा है, एन फिबोनाकी आपको ढूंढ के दिखानी है। और एन फिबोनाकी का कोड यार इतना तो आप लोग को आती होगा, आपको याद भी होगा। D P of I is equal to क्या किया था हमने, याद करो, D P of I minus one plus D P of I minus two किया था, किया था कि नहीं किया था, बिल्कुल किया था, ठीक है। तो ऐसा हम सोच सकते हैं। अच्छा, तो बस यही करना है हमको, और क्या। अच्छा, इसमें मैं थोड़ी सी बेस कंडीशन भी आपको लिख के दे दूं कि DP के जीरो में क्या स्टोर होगा। DP के जीरो का मतलब जीरो लेंथ है, जीरो लेंथ में कितने वेज से मैं अरेंज कर सकता हूँ, कोई तरीका ही नहीं है जीरो, है ना। और DP के वन में क्या स्टोर होगा, यानी कि एक लेंथ की है, यानी कि इसकी लेंथ वन है, इतना है, तो एक ही वे होगा ना, एक ही होगा, खड़ी कर दो डायरेक्ट। यानी कि जब मेरा, जब मेरा फ्लोर ही इतने का है, मान लो इतना ही फ्लोर है और इसी को अरेंज करना है, तो एक ही तरीका अरेंज कर दो, खड़े कर दो यहाँ पे, तो D P of one is equal to one. अच्छा, DP ऑफ टू देखते हैं एक बार, DP ऑफ टू में क्या आ सकता है। DP ऑफ टू में हमारा भैया आ सकता है, मान लो ये दो हो गए, ठीक है, ऐसे हो गए। तो एक तरीका ये हो सकता है कि भाई एक खड़ा कर दिया, खड़ा कर दिया, ये एक तरीका है, मतलब खड़ा कर दिया, खड़ा कर दिया, ये एक तरीका है, और लिटा दिया, लिटा दिया, ये, ये दूसरा तरीका है। तो दो तरीके हुए, ठीक है। तो DP ऑफ जीरो में जीरो, DP ऑफ आई में वन, DP ऑफ टू में टू, ठीक है। अब इसके आगे फिल कैसे करना है, for I is equal to one three से लेकर I less than equal to n तक चलना है, आई प्लस प्लस करते हुए ये लगा देना, लास्ट में क्या रिटर्न करना है, रिटर्न कर देना भैया क्या, DP का एन, ठीक है। इतना तो कर लोगे, इतना तो कर लोगे, ठीक है। कॉमन सेंस लगाइए, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। मैं फिर से रिकॉल कर दूँ कि आपको भैया फेथ रखना है कि आपको इसका आंसर निकालना है, तो आपने बोला एन माइनस वन के लिए निकालो, एन माइनस वन के लिए निकालो और एन माइनस टू के लिए निकालो, क्योंकि इसको हम वन प्लस थोड़ी कर देंगे, इसको टू प्लस थोड़ी कर देंगे, क्योंकि ये तो एक वे ही है ना जो इस, इसके आंसर में इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का रखना है आप लोग को ध्यान, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है हमारा इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो आसान क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है खाली फिबोनाची ही पूछ रहा है आपसे बस। तो इसका आप लोग कोड इस तरह से कर लेना, इसकी बेस कंडीशन जो है ये है, ये इसकी बेस कंडीशन है, ये, ये जो मैंने यहाँ लिख दिया है, D P of zero is equal to zero, D P of one is equal to one, D P of two is equal to two. फिर थ्री से हमको एन तक चलाना लूप और फिबोनाची कैलकुलेट कर लेनी है बस, ठीक है। इस क्वेश्चन में नया क्या सीखना था, सीखने के लिए नया था कि फिबोनाची को अलग तरीके से हम कैसे देख सकते हैं और किस तरह से वो हमसे पूछ सकता है कि भैया ये सवाल जो है आपको अप्रोच इस तरह से करना है फिबोनाची का, ठीक है। तो और ये भी चीज़ आप ध्यान रखना कि अगर इसके लिए आंसर मैं बार बार बोल रहा हूँ, प्लस वन मत करना, प्लस वन मत करना, प्लस वन मत करना, प्लस टू मत करना, प्लस टू मत करना, प्लस टू मत करना, ठीक है। क्योंकि आप एन माइनस वन के लिए जो आंसर निकालोगे यही पूरे का आंसर होगा, ठीक है। और एन माइनस टू के लिए जो आंसर निकालोगे यही पूरे का आंसर होगा, पूरे का आंसर होगा, याद रखना। क्योंकि ये तो हमारा अरेंज हो चुका ना पहले, इसको अरेंज कर लोगे अगर, इसको कितने तरीके से अरेंज करोगे वही पूरे का आपका आंसर होगा, ठीक है। आई होप आपको थोड़ी थोड़ी जो बात जो है वो क्लियर हुई है। हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए बाय।